Hi Avicore family, this side Avi Sharma, welcome back my YouTube channel guys. आज की जो वीडियो है बहुत ही शॉर्ट शॉर्ट पैटर्न पर है। Short short pattern, ये वाला कैंडल क्या बनेगा, रेड बनेगा या ग्रीन बनेगा? ये वाला कैंडल क्या बनेगा बताओ, रेड बनेगा ग्रीन बनेगा? ओके ओके, कैंडल तो रेड ही बनेगा, बट ये कैंडल और नीचे आने वाला है। क्या आने वाला है? और कैंडल नीचे आने वाला है। जहां पर मैंने एंट्री ली है ये कैंडल यहां से भी नीचे आएगा और मेरी ट्रेड विन होंगी पचास पचास डॉलर की। यहाँ पर मैंने मल्टीपल ट्रेड लिए हैं। और आज की वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखना क्योंकि इसमें मैंने बारीकी पॉइंट बताए हैं, ध्यान से सुन लेना, समझ लेना, क्योंकि ये वीडियो हो सकता है आपकी एक्यूरेसी डबल कर देगी, फुल डबल कर देगी, हंड्रेड परसेंट से आपकी टू हंड्रेड परसेंट कर देगी अगर आपने थोड़ा सा इस वीडियो को ध्यान में रख लिया। ज्यादा कुछ चीजें नहीं है बट बारीकी चीजें, क्या बारीकी, इसलिए ध्यान से सुनना इस वीडियो को, ठीक है, ध्यान से देखना। और देखो हमारी ट्रेड विन हो चुकी है। मुझे पता है कि कैंडल जैसे देखो कैंडल यहाँ पर आया था ना, ये यहाँ पर देखो इस वाले लेवल पे आया था, जैसे इस वाले लेवल पे आया तो तुरंत मैंने यहाँ पर डाउन के लिए डाउन के लिए ट्रेड प्लेस कर दी। मैंने माउस के सर्कल पे ध्यान दो, मेरी बातों पे ध्यान दो। ये कैंडल यहाँ पर आया तुरंत मैं डाउन ली, क्योंकि ये मुझे पता था इस वाले कैंडल का पहले ही ब्रेकआउट करके तो ये और नीचे ही ब्रेकआउट करेगा। Then मौका देखते मैंने चौका लगा दिया, ठीक है। तो देखो मेरी स्क्रीन पे ध्यान देना, ठीक है, मेरी बातों पे ध्यान देना और ध्यान से समझो मैं बोलना क्या चाह रहा हूँ, ठीक है। समझ लोगे तो प्रॉफिट बना लोगे, वैसे भी तुम लॉस कर ही रहे हो, मुझे इतना पता है, ठीक है, तुम लॉस ही करोगे, ठीक है, मानते हो नहीं हो तुम लोग, भटकने की आदत है, ठीक है ना। लेकिन अब सुधार कर लो ट्रेडिंग की जर्नी के अंदर में, थोड़ा ध्यान से देख लो, समझ लो, प्रॉफिट बना लो, ठीक है ना। लाइक कर दो वीडियो को, कमेंट कर देना, प्यारा सा कमेंट करना कैसी लगी आपको पूरी वीडियो, ठीक है, क्या आपने सीखा है वो सारी चीजें मुझे आप कमेंट में बताना। प्लस प्लस शेयर कर दो अपने दोस्तों, दो चार दोस्तों को शेयर कर दो, कम से कम उनकी जिंदगी तो बदल ही जाए, ठीक है ना। तो दो चार लोगों को शेयर भी कर दिया करो। चलो मैं स्टार्ट करता हूँ, ठीक है। वेरी वेरी सिंपल सा पॉइंट है, ज्यादा कुछ है नहीं है, ठीक है, लेकिन इतना बोलूंगा ज्यादा कुछ है नहीं है, लेकिन जो छोटी छोटी चीज है ना वही बहुत बड़ी चीज है, ठीक है ना। चलो अब देखो आपको करना क्या है पूरे चार्ट में। सबसे पहले तो देखो वन मिनट का चार्ट ओपन कर लेना। क्या करना है, वन मिनट का चार्ट आपको ओपन करना है। वन मिनट का चार्ट ओपन करने के बाद में आपको वन मिनट की ही ट्रेड लेनी है, कुछ नहीं करना है इसके अलावा। और आपको बस एक ही चीज देखनी है, क्या देखनी है, सिर्फ एक ही चीज आपको देखनी है, रेड और ग्रीन कैंडल। क्या करना है, रेड और ग्रीन कैंडल। बिल्कुल सही सुना आपने, अगर रेड और ग्रीन कैंडल अगर आपने थोड़ा सा देख लिया, समझ लिया, तो आपको प्रॉफिट बन जाएगा, ठीक है। तो देखो सुनो, अब चार्ट में देखो मेरे माउस को सर्कल पे ध्यान दो, ये वाला रेड कैंडल है, उसके बाद भी ग्रीन कैंडल है। समझ लेना, आराम से बताऊंगा, प्यार से दो चार बार रिपीट कर दूंगा, जिससे आपके सबकॉन्शियस माइंड में मेरी बातें चली जाएं, ठीक है।
तो देखो ये है रेड कैंडल, उसके बाद में ग्रीन कैंडल। तो आपको रेड और ग्रीन कैंडल देखना है। उसके बाद में रेड और ग्रीन देखने के बाद में आपको यहीं से पांच कैंडल गिनने। क्या गिनने? पांच कैंडल, एक कैंडल, दो कैंडल, तीन कैंडल, चार कैंडल और पांच। पांचवें कैंडल पर ये वाला कैंडल आ रहा है जो ग्रीन कैंडल है। यस, अब ग्रीन कैंडल में ऐसा क्या आपको देखना है कि नेक्स्ट वाला कैंडल आप जज कर पाए कि ग्रीन बनेगा या रेड बनेगा। तो इस ग्रीन कैंडल में आपको यह देखना है कि कैंडल की ऊपर वाली वीक और नीचे वाली वीक, सही सुना आपने, कैंडल की ऊपर वाली वीक और नीचे वाली वीक देखनी है कि इस ग्रीन कैंडल की वीक कौन सी बड़ी है। अगर ऊपर वाली वीक बड़ी ज्यादा रहेगी, ऊपर वाली वीक अगर ज्यादा बड़ी है नीचे वाली वीक से, तो भाई साहब नेक्स्ट वाला कैंडल रेड आएगा तो रेड आएगा। बिल्कुल सही सुना, समझ में आया? यस या नो? समझा रहा हूं, रिपीट कर रहा हूं, ध्यान से समझना, ओके। तो देखो पीछे आते हैं, थोड़ा सा पीछे आएंगे। मैंने क्या बोला है आपसे, रेड और ग्रीन कैंडल आपको देखने हैं, ओके। कहीं भी आपको पूरे चार्ट में मिल जाए, लाइव मार्केट चल रही है तो रेड कैंडल बना, उसके बाद में ग्रीन कैंडल बना, अच्छी बात है। तो आगे भी देखो, रेड कैंडल ग्रीन कैंडल आपको देखना, देन रेड और ग्रीन कैंडल को छोड़ के दोनों कैंडलों को तीसरे कैंडल से आपको कंटिन्यू पांच कैंडल गिनने हैं। तो एक कैंडल, दो कैंडल, तीन कैंडल, चार कैंडल, पांच कैंडल। अब इस पांच वाले कैंडल में आपको दो चीजें देखनी है, क्या? ऊपर वाली वीक और नीचे वाले वीक। यहां पर ये ग्रीन कैंडल बना है, कहीं कहीं पर हो सकता है रेड कैंडल भी बने, वो भी फंडामेंटल में आपको समझाऊंगा। लेकिन ये जो ग्रीन कैंडल बना है, इस ग्रीन कैंडल की आपको ऊपर वीक देखनी है, नीचे वाली वीक देखनी है। बस ये देखना है कि इस ग्रीन कैंडल की वीक अगर ऊपर वाली वीक ज्यादा बड़ी है और नीचे वाली वीक छोटी है, ऊपर वाली वीक बड़ी होगी तो नेक्स्ट वाला कैंडल क्या आएगा, रेड आएगा। और नीचे वाली अगर वीक बड़ी ज्यादा होगी और ऊपर वाली वीक अगर छोटी होगी तो नेक्स्ट वाला कैंडल ग्रीन जाएगा। ये है एक ऐसा पैटर्न जो मार्केट में बहुत अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है और कंटिन्यू लोग इस पैटर्न पर प्रॉफिट कर भी रहे हैं, ठीक है ना। तो इस तरीके से प्रॉफिट कंटिन्यू बनाया जा रहा है। मैंने बहुत 10 दिन कंटिन्यू इस पैटर्न पे प्रॉफिट बनाया, क्योंकि मैं तो आपको पता ही है मार्केट के न्यू न्यू पैटर्न पर ट्राई करता हूं, क्योंकि मार्केट में बहुत पैटर्न है भाई, 42 पैटर्न से भी ज्यादा पैटर्न बन चुके हैं आज के टाइम में मार्केट में। तो भाई मुझे तो पैटर्न बनाने में बहुत मजा आता है और प्रॉफिट उसी से बनता है मेरा तो दबा के, ठीक है ना। ट्रेडिंग कोई वो नहीं है कि यार आ नहीं रही, तुम्हें पता है लोगों ने आपका माइंड ना वॉश कर रखा है कि ये नॉलेज ये लगा लो वो लगा लो ये ही भाई देखो ये है binary trading, binary option trading है भाई। यहाँ पर Binary Trading के अंदर में पैटर्न जबरदस्त काम करते हैं, क्योंकि ओटीसी ब्रोकर मार्केट होती है, पूरा हैंडल आपको उस ब्रोकर के माइंड की तरह चलना होता है कि कब कौन सा कैंडल क्या बनता है। और ये फंडामेंटल मैं आपको समझा रहा हूँ और डिटेल में आप समझ भी ना समझना, ठीक है ना। ये चीज समझ में आई है आपको बिल्कुल कि रेड और ग्रीन को छोड़ के रेड कैंडल रेड कैंडल मिले और ग्रीन कैंडल मिले, उन दोनों कैंडल को छोड़ के पांचवा कैंडल आपको करना है। पांचवें कैंडल में ऊपर वाली वीक बड़ी होगी तो नेक्स्ट वाला कैंडल रेड आएगा, नीचे वाली वीक बड़ी होगी तो रेड कैंडल आएगा, ये ठीक है। अब चलो ये फंडामेंटल आपके समझ में आ गया, लेकिन एक चीज मैं अब आपको समझा रहा हूँ डिटेल में और, ठीक है, समझना, ओके। चलिए ओके, मैंने क्या बोला है, ओनली रेड और ग्रीन। तो जरा स्क्रीन पे ध्यान दो, मेरे माउस के सर्कल पे ध्यान दो। ये कैंडल कौन सा है, रेड कैंडल है, रेड कैंडल और ग्रीन कैंडल, यस बिल्कुल कॉम्बो बन चुका है दोनों का। रेड और ग्रीन कैंडल है यहाँ पर, और रेड और ग्रीन कैंडल को छोड़ के पांच कैंडल गिनेंगे, एक कैंडल, दो कैंडल, तीन कैंडल, चार कैंडल, पांच candle. My dear friend, my dear friend, my dear friend, पांच में कैंडल है यहाँ पर ग्रीन, और पांचवें कैंडल के ऊपर तो वीक है नहीं है, नीचे वीक है बिल्कुल। अगर कहीं ऊपर ऊपर वीक नहीं है तब भी चलेगा, नीचे वीक नहीं तब भी चलेगा। कैसे क्या है फंडामेंटल समझाता हूं। अगर पांचवें कैंडल में ऊपर वीक नहीं है और नीचे वीक है तो नीचे वीक ही बड़ी मानी जाएगी, और नीचे की जब वीक बड़ी होगी तो नेक्स्ट वाला कैंडल क्या बनेगा, ग्रीन कैंडल बनेगा। आपको कॉल डायरेक्शन अप डायरेक्शन में ट्रेड प्लेस कर देनी है, आपकी ट्रेड शॉर्ट शॉर्ट हो जाएगी। अगर लॉस हो जाएगी तो आपको मार्टिकल यूज कर लेना है, एमटीजी आपको यूज कर लेना है और आपकी ट्रेड हो जाएगी शॉर्ट शॉर्ट। बात समझ में आ रही है या नहीं आ रही है? चलो एक और फंडामेंटल मैं आपको समझाता हूं और आपकी एक्यूरेसी को मैं डबल कराता हूं। चलिए ओके, यहां पे ध्यान दो, यहां यहां भी रेड कैंडल है, उसके बाद में ग्रीन कैंडल बन गया, ठीक है ना। रेड कैंडल है, ग्रीन कैंडल है, तो दोनों कैंडलों को छोड़ेंगे, पांचवा कैंडल गिनेंगे, एक कैंडल, दो कैंडल, तीन कैंडल, चार कैंडल, पांच कैंडल। ओ भाई यहां पर है पांचवा कैंडल, क्या एक डीप रेड कैंडल, क्या है, डीप रेड कैंडल है। और डीप रेड कैंडल में क्या देखने को मिल रहा है हमें कि ऊपर वीक नहीं है, क्या नहीं है, ऊपर वीक नहीं है और नीचे इतनी बड़ी वीक दे रखी है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है, क्या सॉल्यूशन है इसका, तो मैं आपको अब समझा देता हूं इसका सॉल्यूशन क्या है। जब भी मार्केट में इस तरीके से रेड कैंडल आपको देखने को मिले और नीचे अगर वीक ज्यादा बड़ी होगी और ऊपर वीक छोटी होगी, या ऊपर वीक नहीं है रेड कैंडल के और नीचे वीक ज्यादा बड़ी है, तो नेक्स्ट वाले कैंडल पर भैया आंख मीच कर पुट डायरेक्शन में मतलब रेड कैंडल के लिए ट्रेड प्लेस कर देना, आपकी शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड हो जाएगी जबरदस्त तरीके से, बहुत अच्छी एक्यूरेसी मिल रही है इसकी। लॉस होती है तो my dear friend MTG use कर लेना।
ओके, तो ये चीज आपको समझ में आ रही होगी जिस तरीके से मैं आपको समझा रहा हूं। ये चल रहा है लाइव चार्ट। क्या चल रहा है? ये चल रहा है लाइव चार्ट चल रहा है। और लाइव चार्ट में थोड़ा सा हम देखते हैं क्या होता है मार्केट के अंदर में। ओके, रेड के बाद में ग्रीन, तो एक दो तीन चार पांचवा कैंडल है, तो ज़्यादा नहीं पचास डॉलर की मैं ट्रेड लूंगा। और मेरी आई थिंक इकतीस सेकंड पर सही एंट्री लगी थी कोड डायरेक्शन में। ट्रेड मैंने पचास डॉलर की लिया, देखते हैं लॉस होगी या विन होगी, आप लोगों के सामने होगा जो भी। मुझे कुछ नहीं पता, मुझे लॉस से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लॉस भी हो जाएगी, लेकिन मेरे लॉस से आप लोगों को जो सीखने को मिलेगा बहुत ज्यादा बड़ी बात है, उससे अच्छी बात मेरे लिए कुछ भी नहीं है, लॉस प्रॉफिट जो भी होता है। ओके, तो लाइव ट्रेडिंग कर रहा हूँ। ये मैंने कॉल डायरेक्शन में ट्रेड लिया पचास डॉलर की। ये मैंने क्यों ट्रेड लिया माय डिफरेंट, ये चीज मुझे आप बताना। लॉस हो गई है तो मैं एमटीजी को जरूर यूज करूंगा। ओके, थोड़ा एंट्री मेरी ऊपर लग गई है, ठीक है ना, एंट्री थोड़ा सा ऊपर है। अब ये देखना कि मैंने ये किस बेस पे ट्रेड लिया, जरा आप मुझे समझा देना कि इसका फंडामेंटल क्या है और ये मैंने क्यों लिया, क्यों लिया बताऊं। क्या मैंने यहाँ पर जो मैंने ट्रेड ली थी, यहाँ पे जो मैंने ट्रेड ली थी, देखो ये वाली, ये वाली मैंने जो ट्रेड ली है, क्या ये मैंने ग्रीन के लिए ट्रेड सही ली थी? जरा तुम बताओ बताओ बताओ। ये जो मैंने रेड कैंडल पे यहाँ पे जो रेड कैंडल बनाया अभी पचास डॉलर की जो ट्रेड ली थी, मैंने ली थी कोल्ड डायरेक्शन में ट्रेड, वो ट्रेड मेरी लॉस हो गई। अब जरा तुम अपना दिमाग दौड़ाओ कि मैंने यहाँ पर जो पचास डॉलर की जो ट्रेड ली थी वो ट्रेड मेरी लॉस हुई तो हुई क्यों? है दम आपके अंदर में, है दिमाग में दम? सबकॉन्शियस माइंड कितना पावरफुल है आपका, समझ में आ रहा नहीं? समझाऊंगा ये मैंने क्यों ली, क्यों जानबूझ के ट्रेड मैंने कॉल डायरेक्शन में ली, क्यों मैंने अपने मन से ट्रेड ली, वो फंडामेंटल मैं आपको समझा रहा हूं, तो थोड़ा सा समझ लेना। और ये कैंडल पे मैंने ग्रीन के लिए ट्रेड क्यों ली है, ये भी फंडामेंटल मैं आपको समझा रहा हूं, तो सुनो समझ लो। मार्केट में रेड कैंडल और ग्रीन कैंडल जो समझा रहा हूं, रेड ग्रीन यहां पर बना, देन उसके बाद में एक कैंडल, दो कैंडल, तीन कैंडल, चार कैंडल, पांचवा कैंडल। अब पांच में कैंडल में क्या है, पांच में कैंडल में क्या है? कैंडल तो ये है ना पांचवा, क्यों सही बोला है ना मैंने? क्योंकि देखो यार रेड और ग्रीन तो ये कैंडल है, रेड और ग्रीन, रेड और ग्रीन, रेड ग्रीन बनने के बाद में यहीं से तो गिनेंगे हम एक दो तीन चार पांच, और पांचवें कैंडल में हमको देखने को मिल रहा है कि कैंडल के नीचे वाली वीक छोटी है और ऊपर वाली वीक बड़ी है। और मैंने ये चीज समझाई है आपको, अगर ऊपर वाली वीक बड़ी होगी तो नेक्स्ट वाला कैंडल ग्रीन जाएगा और नीचे वाली वीक छोटी होगी तो नेक्स्ट वाला कैंडल रेड जाएगा, जो मैंने यहां पर आपको फॉर्मूला बताया था इस वाले कैंडल पे। नीचे वाली वीक बड़ी है तो रेड आया, ऊपर वाली वीक बड़ी होगी तो ग्रीन जाएगा। और देन यहीं पर मार्केट में हमको जस्ट थोड़ा सा आगे लाइव मार्केट के अंदर में चार्ट में हमको देखने को मिल गया है कि ऊपर वाली वीक बड़ी है, नीचे वाली वीक छोटी है, तो देन यहाँ पर।
ट्रेड हमारी मतलब ग्रीन कैंडल बनेगा, तो मैंने यहाँ पर अप डायरेक्शन में ट्रेड प्लेस कर दी, जिसको बोलूंगा मैं एमटीजी यूज कर दी। लेकिन जो मैंने पचास डॉलर के यहाँ पर बस ऐसी ट्रेड लगा दी पचास डॉलर की, क्योंकि ये कैंडल पांच माई ही कैंडल था, ये कैंडल पांच बाई ही कैंडल था, और देन उसके बाद में लॉस हो गए, बट मैंने एमटीजी। और यहाँ पर मैंने पचास डॉलर की ट्रेड इसलिए भी ली, एक पैटर्न इसी में एक कॉम्बो वाला पैटर्न मैं आपको समझा दे रहा हूँ, ठीक है। बट उसकी जो एक्यूरेसी की बात करूँ वो होगी एवरेज एवरेज ninety one ninety two percent का एवरेज में लूंगा, क्योंकि वो इतना मतलब ये है कि आपको दस में से सात ट्रेड आपकी विन दिखा देगा पैटर्न, दस में से सात विन। वो कैसे, जरा उसको भी समझा देता हूं, ठीक है। तो ध्यान से सुनना समझना, ठीक है। कभी भी मार्केट में सिंपल यही चीज बने, रेड और ग्रीन, रेड और ग्रीन जैसी देखने को मिले तो एक कैंडल, दो कैंडल, तीन कैंडल, चार कैंडल, पांचवा कैंडल को चुपचाप ग्रीन ले लो यार। क्या ले लो, ग्रीन ले लो। बट ऐसा नहीं है कि मैं बोल रहा हूं ऐसी ले लो, ये पैटर्न काम करता है और ये कर भी रहा है और करेगा भी, लेकिन ग्रीन ले लो। अगर आपकी थोड़ी एक्यूरेसी सही है तो फंडामेंटल समझ के, कैंडल स्टिक को थोड़ा समझ के, पैटर्न्स को समझ के आपको आंख में इसके ग्रीन ले लोगे तो आपकी ट्रेड विन हो जाएगी। और देख लो यहाँ पर रेड बना तो लॉस होगी, लेकिन नेक्स्ट वाले कैंडल पे विन होगी ट्रेड। पता है हमारा यहाँ पर दो पैटर्न काम कर रहे हैं, पता है दो पैटर्न, दो पैटर्न बहुत जबरदस्त तरीके से काम कर रहे हैं और दो पैटर्न का कॉम्बो था, इसलिए मैंने ट्रेड प्लेस कर दी। इसको बोलते हैं डबल एक्यूरेसी निकालना। अगर एक पैटर्न नब्बे परसेंट काम कर रहा है और एक पैटर्न नब्बे, मतलब एक पैटर्न नब्बे परसेंट काम कर रहा है, दूसरा पैटर्न नाइन्टी फाइव परसेंट काम कर रहा है, तो कितना हो गया भाई साहब आपकी डबल, नौ एक नौ, नौ दूनी अट्ठारह और पांच पिचासी, one eighty five my dear friends. Accuracy आपकी इतनी जबरदस्त हो जाएगी। तीन पैटर्न हो जाएंगे तो टू हंड्रेड परसेंट से भी ज्यादा एक्यूरेसी आपकी डबल हो जाएगी। और उसी के नाते मैं चलता हूं, मैं तीन तीन चार चार पैटर्न का कॉम्बो लेके चलता हूँ, टाइम सीना लगाता हूँ और शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड जाती है। इसलिए तो मैं अपने वीआईपी ग्रुप में प्रॉफिट कराता हूँ, बैक टू बैक तीन चार पांच trade short short trade provide करा, करा देता हूँ। और इसीलिए तो मैं ऑपरेटर फ्यूचर ट्रेड निकाल के देता हूँ, दो सौ ट्रेड, कभी डेढ़ सौ। और देखो कितनी जबरदस्त कितनी आती है। कभी एक सौ बीस ट्रेड विन जाएंगी तो पांच लॉस जाएंगी, कभी डेढ़ सौ ट्रेड विन जाएंगी फ्यूचर ट्रेड तो लॉस जाएंगी छह सात आठ। कैसे पॉसिबल है? ये तो पॉसिबल है मेरे लिए। लो एक और समझा देता हूं, ये लो। कभी भी मार्केट में, कभी भी मार्केट में रेड कैंडल, ग्रीन कैंडल, तो यहां से करेंगे एक दो तीन चार पांच, पांचवा कैंडल क्या बनेगा? ग्रीन बनेगा, ग्रीन बनेगा, ग्रीन बनेगा। ध्यान से सुन लो, ठीक है। रेड कैंडल, ग्रीन कैंडल, यहां से गिनो एक दो तीन चार पांच, पांचवा कैंडल लॉस, देन उसके बाद में एमटीजी विन। ये भी पैटर्न काम कर रहा है और जो चीज मैं आपको समझा रहा हूं उस पैटर्न पे भी आप ध्यान दे देना, बस आपका प्रॉफिट हो जाएगा, ये मेरी गारंटी है।
बात समझ में आ रही है? अब देखो यहीं पे देखो एक और फंडामेंटल समझा रहा हूं, आपकी डबल एक्यूरेसी निकाल रहा हूं। रेड कैंडल, रेड कैंडल के बाद में ग्रीन कैंडल, तो एक दो तीन चार पांच। अब पांचवें कैंडल पे देखो कि नीचे भी वीक है ऊपर भी वीक है। अब वीक ऊपर की वीक ज्यादा बढ़िया, नीचे की वीक बढ़िया, भाई ऊपर की वीक बढ़िया, क्लियर दिख रही है। जब ऊपर की वीक वीक बड़ी है तो नेक्स्ट वाला कैंडल क्या बनेगा, ग्रीन बनेगा। नीचे की वीक छोटी है तो कैंडल रेड बनता, मतलब नीचे की वीक अगर ज्यादा बड़ी होगी तो रेड बनेगा, ऊपर की वाली वीक ज्यादा बड़ी है तो ग्रीन बना है। तो देख लो आप लोगों के सामने ये भी पैटर्न काम कर रहा है। मेरे पास में ब्रह्मास्त्र है भाई पैटर्न का, मैं आपको फिर बता दूं, ये मैं इतना घमंड नहीं करूंगा, बस इतना बोलूंगा भगवान का दिया हुआ वरदान है मेरे पास में, भगवान का दिया हुआ, क्योंकि मेरे माइंड को बहुत पावरफुल बना दिया भगवान ने। मेहनत मेरी भी रही है, मैं तो कुछ भी नहीं हूं, मैं तो एक जरिया हूं, ठीक है ना, आप लोगों के बीच में सिर्फ जरिया हूं। ऊपर वाले का खेल है सारा कुछ, कहां मुझे क्या करना सब ऊपर वाले का खेल है। इसलिए मैं चुटके में निकाल देता हूं, चार्ट को देखते बता दूंगा कब क्या पैटर्न काम कर रहा है, किस पे मुझे आज ट्रेड करनी है। हर दिन मैं एक नए पैटर्न पे ट्रेड करता हूं, मैं आपको बता दूं, हर दिन। लेकिन ऐसा नहीं है कि आज ये पैटर्न बता रहा हूं तो कल भी मैं इसी पैटर्न में करूंगा। भाई मैं करता हूं, मेरे पास काफी ज्यादा पैटर्न है ना, तो कभी किसी पे करूंगा, कभी किसी पे करूंगा, कभी किसी पे करूंगा, कभी किसी पे करूंगा। अब मेरे पास में एक ही चीज होगी तो मैं एक ही चीज करूंगा, क्यों? सही कहा ना। मेरे पास में अगर मेरे एग्जाम्पल है, मेरे एक बिजनेस चल रहा है तो मैं एक ही बिजनेस करूंगा ना। अगर मेरे पास दस बिजनेस है तो कल इस बिजनेस को देखूंगा, कल इस बिजनेस को देखूंगा, कल तीसरा बिजनेस देखूंगा, कल चौथा, ऐसा ऐसा नेक्स्ट। और ये फंडामेंटल होता है कि अगर आपके पास में ज्यादा से ज्यादा पैटर्न है और ज्यादा से ज्यादा आपके पास में नॉलेज है तो आप हर दिन कुछ ना कुछ नया करोगे। मार्केट आपको चकमा नहीं देगी, आप मार्केट को चकमा दोगे, ये गारंटी अगर आपको ये नॉलेज हो जाती है तो। My dear friend, my dear friend, सुन लो, समझ लो, ओके। देन सिंपल एक और फंडामेंटल बता दूं, रेड कैंडल, रेड कैंडल के बाद में ग्रीन कैंडल, रेड के बाद में ग्रीन, तो एक दो तीन चार पांच, पांचवें कैंडल में क्या है देख लो। पांचवें कैंडल में देखो ऊपर बहुत तंगड़ी वीक है, पांचवें भी। अब देखो यहां पर सुन लो, एमटीजी लेनी है नहीं लेनी उसके अकॉर्डिंग में आप सुन लो कि जो मैंने पैटर्न बताया ना कि अभी रेड के बाद में ग्रीन मिले तो एक दो तीन चार पांचवा कैंडल ग्रीन ही बनेगा। अगर आप यहाँ पर ग्रीन के लिए ट्रेड प्लेस करते हो, अगर आपको यहाँ पर लॉस हो जाती है तो एमटीजी लेनी है कि डायरेक्शन में लेनी है, तो आपको यही कैंडल बताएगा। सुन लो और समझ लो कि जैसे ही कैंडल बना हमारा कौन सा रेड कैंडल, ऊपर वीक तंगड़ी है, नीचे वीक है ही नहीं है, तो नेक्स्ट वाला कैंडल क्या बनना चाहिए, ग्रीन। लेकिन यहाँ पर लॉस होगी, नेक्स्ट वाला कैंडल ग्रीन जाएगा, उस पैटर्न के अकॉर्डिंग में होगी आपकी शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड, ठीक है ना, इसके अकॉर्डिंग। और हाँ, उस वाले पैटर्न में एमटीजी यूज मत करना, बिल्कुल उस वाले पैटर्न में यूज मत करना जो पांचवा कैंडल ग्रीन बनेगा, उसमें एमटीजी यूज मत करना, मत करना, उसमें शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड यूज करना। लेकिन हाँ, इस वाले पैटर्न में आपको एमटीजी यूज करनी है और आपकी एक्यूरेसी डबल हो जाएगी। देखो रेड कैंडल के बाद में ग्रीन, तो एक दो तीन चार पांच, पांचवा कैंडल देखो शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड हो चुकी है।
और देखो ऊपर वीक है बहुत तंगड़ी और नीचे वीक बहुत छोटी सी है, बिल्कुल छोटी सी। नेक्स्ट वाला कैंडल क्या आएगा, रेड आएगा। और देखो यहाँ भी, मतलब आपने यहाँ भी ट्रेड ली और नेक्स्ट वाले कैंडल पर ट्रेड ली, और आपको इस, इसी पांच छह कैंडल के अंदर में आपको दो ट्रेड मिल जा रही है शॉर्ट शॉर्ट, और क्या चाहिए। अब देखो रेड कैंडल ग्रीन कैंडल, तो एक दो तीन चार पांच, पांचवा कैंडल देखो ग्रीन बना और नीचे वीक तंगड़ी है, तो नेक्स्ट वाला कैंडल भी आप ग्रीन के लिए ट्रेड लोगे, क्योंकि इस ग्रीन कैंडल में ऊपर वीक है ही नहीं है। जब ऊपर वीक नहीं है और नीचे वीक इतनी तंगड़ी है तो नेक्स्ट वाला कैंडल ग्रीन लोगे। सिंपल सा कुछ भी नहीं है, ठीक है ना। सिंपल सा दिमाग लगाओ, सीखो, समझ लो, बल्ले बल्ले हो जाएगी, टाइम वेस्ट होगा नहीं आपका। ओके, तो ये चीजें आपको समझ में आ रही है my dear friend, मैं इतना ही कहूंगा, ठीक है ना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट, इतना ही कहूंगा, ठीक है। प्रॉफिट समझ में आ रहा होगा, मतलब समझ में आ रही है, नॉलेज आ हो गई होगी आपको, ठीक है। वीआईपी ज्वाइन कर लो एंड क्या नाम है, वीआईपी का लिंक मिल जाएगा आपको, कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आ जाओ ज्वाइन कर लो ग्रुप को, साथ मिलकर प्रॉफिट करो। कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो मुझे मैसेज करके वहाँ पूछ लेना, और प्लस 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 कमेंट कर दो, प्यारा सा लाइक कर दो, शेयर कर देना चार दोस्तों को, जिससे सभी लोगों की जिंदगी में बदलाव आए, ठीक है ना। फिर मिलते हैं, bye bye, love you guys, bye bye.